तो जितने भी प्रकार के वायरस आएंगे उनको नियंत्रित करने का हमारे पास बहुत अच्छा प्रबंधन है। हमारे यहाँ का जो मुख्य पुजारी है वो दलित है। हिंदवा सौदरा सर्वे न हिंदू पतितो भवे, यह भाव हम लोगों के मन में है और यह हमारे संस्कार का हिस्सा है। सबसे ज़्यादा ब्राह्मण बालकों को उत्तर प्रदेश के अंदर अपने यहाँ रख करके संस्कृत पढ़ाते हैं और अन्य उत्तम शिक्षा उपलब्ध करवाते हैं।
हम्म।
गोरक्षपीठ अपनी पहली शिक्षण संस्थान का स्थापना कब कर चुका था? 1932 में। कोई जाति भेद नहीं है, हर जाति का बच्चा वहां पढ़ सकता है। जिसके पास कुछ नहीं है उसके लिए स्कॉलरशिप भी होती है।
हम्म।
तो जिनको देश दुनिया की जानकारी नहीं कुछ भी बोल सकता है।
नमस्कार, मैं हूं suresh chavhanke और आप देख रहे हैं एक ऐसा इंटरव्यू जिस इंटरव्यू में बैठी हुई व्यक्ति पांच साल पूर्व आज ही के दिन और घड़ी के अनुसार भी इसी समय पर हमारे साथ इसी इंटरव्यू में थी, जिसमें हमने कहा था कि ये उत्तर प्रदेश के आने वाले मुख्यमंत्री हैं और उन्हीं सवालों के साथ हम स्वागत करते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हिंदू हृदय सम्राट योगी आदित्यनाथ जी का। स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद, अभिनंदन।
दोनों का अंदर बाहर से ड्रेस भी एक ही है। <laughs>
सुरेश जी, मैं आपका और आपकी पूरी टीम का हृदय से धन्यवाद देता हूँ। हमारे केवल कपड़े ही समान नहीं हैं, विश्वास करता हूँ भावनाएं भी समान होंगी। राष्ट्र कल्याण के लिए, राष्ट्रवाद के मुद्दे को लेकर के। देखिए, जिस समय पाँच वर्ष पहले जब मैंने आपसे कोई एक इंटरव्यू दिया था, वह इंटरव्यू गुरुद्वारा रकाबगंज रोड पे था।
हाँ।
और वो इंटरव्यू मैंने तब दिया था जब मैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चुनाव प्रचार करने के उपरांत वापस आया था दिल्ली,
हम्म।
और फिर मैंने आपको इंटरव्यू दिया था।
शायद ही ऐसा होता है कि कोई नेता अलाउड करे कि पिछली बार क्या बात हुई थी और उस पर अभी बात करे, क्योंकि लोग ज़्यादातर चुनावी भाषण अलग होते हैं। लेकिन आपने, अ, जो काम किए हैं, तो मैं पिछले इंटरव्यू से शुरू करूंगा जो पाँच साल पहले एज अ मुख्यमंत्री आप बनेंगे इस भाषा में आपने जो कहा था, तो उसमें आपने कानून और व्यवस्था की बात की थी और आपने कहा था कि हमारी सरकार आएगी तो कानून और व्यवस्था हम ऐसी मजबूत करेंगे जो यूपी ने कभी देखी नहीं होगी।
पाँच वर्ष पहले जो हमने कहा था, जनता के सामने जो कहा था, इन पाँच वर्षों में पूरी ईमानदारी के साथ और पूरी प्रतिबद्धता के साथ उसको पूरा किया। परिवर्तन आप देख सकते हैं। पाँच साल पहले पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कोई बेटी स्कूल नहीं जा पाती थी। आज मैं कह सकता हूं हर बेटी स्कूल जाती है, बिना भय के जाती है।
हर माताएं हर महीने मार्केटिंग कर सकती हैं, बाजार जा सकती हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। रात्रि में भी कोई बिटिया या कोई बहन अगर कहीं बाहर से आ रही है और उसको रेलवे स्टेशन से, बस स्टेशन से अपने घर जाना है तो उसको कोई भय नहीं है, क्योंकि यूपी में उन लोगों का अपना शासन है। पाँच साल पहले कैराना में, कांधला में और एक दर्जन कस्बे ऐसे थे जहां से हिंदू व्यापारी पलायन कर गए थे। इन पाँच वर्षों में वे सभी वापस आए हैं। और कैराना, कांधला जैसी जगहों पर तो पाँच साल के बाद, यानी इन पाँच वर्षों के दौरान पच्चीस वर्ष के बाद मॉल बन रहे हैं, बड़े बड़े मॉल बन रहे हैं, पेट्रोल पंप लग रहे हैं और विकास की एक नई यात्रा में हमारा प्रदेश निकल पड़ा है। पाँच साल पहले यूपी में दंगे होते थे, बड़े बड़े दंगे होते थे, महीनों महीनों कर्फ्यू रहता था। इन पाँच वर्षों में एक भी दंगा नहीं हुआ है।
ये भी आपने पिछले इंटरव्यू में कहा था।
दंगाइयों से कैसे निपटा जाना चाहिए, अगर किसी को देखना हो तो हमें बताएं ना, हम उसको एक एक पॉइंट नोट कर देते हैं, सारे दंगाई अपने आप ठंडे हो जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। आपने जो लॉ एंड ऑर्डर की बात की, उसमें एक बात और भी देखा हमने, क्योंकि अभी मैं बाय रोड लखनऊ आया हूँ, तो पाँच वर्ष पूर्व सड़क किनारे घर नहीं होते थे। जो घर होते थे वो एक साथ लोग रहते थे सिक्योरिटी के पर्पज से। खेती में अकेले का घर ऐसा शायद ही कहीं होता था, बहुत कोई हो शक्तिशाली, लेकिन अभी कॉमन हो गया। अब लोग अकेले रहने पर भी उनको ये लग रहा है कि हाँ हम सुरक्षित हैं।
देखिए, पाँच साल पहले बिजली की भी यहाँ जाति होती थी, उसका मजहब होता था। ईद और मुहर्रम तो बिजली आएगी, होली और दीपावली बिजली नहीं आएगी। चेहरा देख करके बिजली दी जाती थी। आज 24 घंटे बिजली है, पचहत्तर जनपदों में, साढ़े तीन सौ तहसीलों में, आठ सौ छब्बीस विकास खंड हैं सब में, पंद्रह सौ छब्बीस थाने हैं सब में बिजली है, सबको बिजली, पर्याप्त बिजली, निर्बाध बिजली, कोई भेद नहीं।
हम्म
एक लाख इक्कीस हजार मजरों में हमने बिजली पहुंचाई।
हम्म
एक करोड़ तैंतालीस लाख गरीबों को फ्री में विद्युत के कनेक्शन दिए। प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्गदर्शन में हम सब करने में सफल हुए। पहले बिजली इसलिए नहीं दी जाती थी क्योंकि इन्हें अपने काले कारनामों को करने के लिए अंधेरा चाहिए।
अंधेरा चाहिए। हम्म
हमने कहा भी यूपी में अब डार्क जोन की आवश्यकता नहीं,
<laughs>
अब तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का भव्य मंदिर निर्माण की कार्रवाई आगे बढ़नी है, इसलिए भगवान सूर्य की तरह जगमगाती हुई रात्रि भी होनी चाहिए।
हम्म हम्म
और उत्तर प्रदेश के अंदर ये पाँच वर्षों के अंदर डबल इंजन की सरकार ने इसमें सफलता प्राप्त की।
आपने पिछली बार कहा था कि दंगा मुक्त प्रदेश, तो आपने जवाब दे दिया। मुजफ्फरनगर दंगे और बरेली दंगे की जांच होकर न्याय होगा।
हाँ, हमने कार्रवाई की है। दोषी थे, दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की थी। जिन निर्दोष लोगों को फंसाया गया था उनको वहाँ से उनके मुकदमों को भी समाप्त किया है।
आपने कहा था किसानों का ऋण माफ होगा।
हमने ऋण माफ किया, छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का छियासी लाख किसानों का ऋण भी हमने माफ किया। और आज उत्तर प्रदेश का हर किसान इस बारे में कह सकता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में Bhartiya janta Party ने जो कहा सो करके दिखाया।
बिल्कुल, उस
जो काम कभी नहीं हुआ इन पाँच वर्षों में या केंद्र सरकार के सात वर्षों के दौरान वो करके दिखाया।
आपने गन्ना किसानों के साथ हम न्याय करेंगे ये कहा था, तब उस इंटर तब इतना माहौल नहीं था, इस वक्त है। लेकिन आपने इतना काम, क्योंकि हमने आपके आंकड़े भी दिखाए कि आपने कितना पैसा पुराने सरकारों की तुलना में दिया, लेकिन फिर भी आपको इस मामले में थोड़ा सा विरोधक बदनाम करने की कोशिश करें।
देखिए, जिनके पास कोई मुद्दा नहीं है वे कुछ भी बोलेंगे। राम भक्तों पर गोली चलाने वाले भी आज कहते हैं कि साहब हम भी राम मंदिर बना देंगे,
हम हिंदू है <laughs>
बोल रहे हैं ना। जिनके पूर्वज कहते थे कि मैं तो एक्सीडेंटली हिंदू हूँ, आज वे भी कहते हैं साहब हम भी हिंदू हैं। ये तो परिवर्तन है, ये ये नया परिवर्तन है, ये वैचारिक विजय है हमारी। लेकिन एक चीज़ हमें देखना होगा कि 2003 से लेकर के 2017 तक पहले समाजवादी पार्टी की, फिर बहुजन समाजवादी पार्टी की, फिर समाजवादी पार्टी की 14-15 वर्षों तक सरकार यूपी में थी। इन्होंने गन्ना किसानों का जितना गन्ना मूल्य का भुगतान नहीं किया, हमने उससे ज़्यादा, यानी ज्वाइंट रूप से इन 14-15 वर्षों में जितना गन्ना मूल्य का भुगतान नहीं हुआ था, हमने पाँच वर्ष में उससे ज़्यादा एक लाख इकसठ हज़ार करोड़ रुपए का गन्ना मूल्य का भुगतान किसान किसानों के खाते में किया है। इनके समय में उनतीस चीनी मिलें बंद हुई थी, हमारे समय में एक भी चीनी मिल बंद नहीं हुई। हाँ, बंद चीनी मिलों के स्थान पर नई चीनी मिल लगा करके चालू की गई,
बल्कि शुरू है, और वो भी रिकॉर्ड आ, कम खर्चे में।
कम खर्चे में भी हुई। और शुगर केन को इथेनॉल में बनाने, आज यूपी शुगर प्रोडक्शन में नंबर एक है, इथेनॉल प्रोडक्शन में नंबर एक पर है। और यूपी में गन्ना किसानों का दाम भी हम लोगों ने इन पाँच वर्षों में चालीस रुपये प्रति क्विंटल बढ़ाने का काम, काम भी किया है। हमने जो घटतौली होती थी या पर्ची में ब्लैक मार्केटिंग होती थी, इन सबको ट्रांसपेरेंट करके टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ा। ऑनलाइन आप पर्ची ले सकते हैं, आपको कितनी पर्ची चाहिए आप उसमें करिए आइए। ये सारी चीज़ें हमने व्यवस्थित रूप से किया है। तो किसान के लिए जितना कुछ पिछले पाँच वर्ष में राज्य में और सात साढ़े सात वर्ष में केंद्र सरकार ने किया है, आज़ादी के बाद कभी नहीं हुआ।
बिल्कुल। और उनको पहले डीजल लगाना पड़ता था, पानी के लिए।
अब बिजली है, अब उनके पर्याप्त बिजली है, आधी रेट में बिजली दी जा रही है। हम प्लानिंग कर रहे हैं अगले पाँच वर्ष के अंदर कि इनको फ्री में बिजली दे सकें।
आप सोलर देंगे तो भी उसका हाँ वो काम हो जाएगा।
पीएम कुसुम योजना में ये इस प्रकार का प्रॉब्लम
बिल्कुल। आपने सत्तर लाख नौजवानों को रोजगार देने का वचन दिया था।
हमने इससे कई ज़्यादा लोगों को दिया है। पाँच लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी दी, कोई सिफारिश नहीं, एकदम पारदर्शी तरीके से सारी नियुक्तियां हुई।
हम्म
एक करोड़ इकसठ लाख नौजवानों को हम लोगों ने जो सुरक्षा का वातावरण दिया ना, इसमें जो निवेश हुए लगभग तीन लाख छियासठ हजार करोड़ रुपए का निवेश यूपी में हुआ।
हम्म
उसमें जो यूनिट लगी वहाँ नौकरी और रोजगार एक तो दिया गया। दूसरा, यूपी में पहले से मौजूद था एमएसएमई का क्लस्टर, जिसको हमने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के माध्यम से प्रमोट किया। इन सब में एक करोड़ इकसठ लाख नौजवानों को हमने रोजगार दिया और नौकरी भी दी। दूसरा, विश्वकर्मा श्रम सम्मान के माध्यम से परंपरागत हस्तशिल्पी कारीगरों को ट्रेनिंग और ट्रेनिंग के साथ साथ उन्हें प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के साथ जोड़ने का काम, साठ लाख ऐसे लोगों को भी हम लोगों ने ट्रेनिंग, टूल किट और उन्हें स्वतः रोजगार के साथ जोड़ने का काम किया। तो हमने तो सत्तर लाख की बात की थी, उससे कई गुना ज़्यादा लोगों को दिया है।
ज़्यादा
और आज सीएमआई का जो लेटेस्ट डाटा आया है, सोलह सत्रह में यूपी में अनएम्प्लॉयमेंट रेट अट्ठारह फीसदी था, आज वो घट करके तीन फीसदी रह गया है।
वाह। आपने एंटी रोमियो स्क्वाड की बात की थी, गठन भी किया था, हालांकि अब उसकी ज़्यादा चर्चा नहीं है।
देखिए, हमने जब आए थे, देखिए फर्क साफ है। हम लोग जब आए तो मैंने पहला काम किया था छियासी लाख किसानों का छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का कर्ज माफी का। उसके साथ ही हमने ऑर्डर किया था एंटी रोमियो स्क्वाड हर थाना में गठित करने का। आज हम उसके थर्ड फेज में जा चुके हैं, जिसमें हर ग्राम पंचायत में मिशन शक्ति के अंतर्गत एक महिला बीट पुलिस अधिकारी उस गांव में जाएगी, गांव की महिलाओं के साथ संवाद बनाएगी, उन्हें सुरक्षा का भरोसा दिलाएगी और फिर शासन की महिला कल्याण से जुड़ी हुई योजनाओं के साथ उनको जोड़ने का काम करेगी। आज ये हर ग्राम पंचायत में यूपी में हो रहा है। तीसरा फैसला हमारा जो था वह था अवैध बूचड़खानों को बंद करने का। हमने इन तीनों को पहले चरण में ही, पहले दिन ही इसको पूरा कर दिया था।
आपने कहा था हिंसा क्षेत्र से जो पलायन हुआ है उसको हम वापस करेंगे।
वापस किराना में, कांधला में सब वापस आए। मैंने बताया ना, मैं स्वयं भी गया था वहाँ पे।
आप स्वयं भी गए थे।
मैं धन्यवाद दूंगा कि आप मेरे इस कार्यक्रमों को बहुत नज़दीक से देखते हैं कि मैं कहाँ जा रहा हूँ।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
मैं स्वयं गया भी था वहाँ और मैं उस उन परिवारों से मिला था सर्वाधिक पीड़ित।
बिल्कुल।
आपने देखा होगा छठी क्लास की एक बेटी, मैंने उससे पूछा, मैंने कहा भय तो भय तो नहीं लगता है? उसने कहा साहब भय कैसे, अब मुख्यमंत्री आप हैं, तो जब हमारा बाबा ही मुख्यमंत्री है, हम भयभीत क्यों होंगे अब? तो ये मेरे लिए मुझे लगता है कि हाँ, मैं देखिए सफलता सफलता अलग विषय है, लेकिन ये आत्मीयता का भाव, ये हमारे लिए सबसे बड़ी पूंजी है।
सफलता है ये, आत्मीयता है, आत्मीयता।
Dharmantaran विरोधी कानून भी बनाया है। यूपी में आज के दिन पे लव Jihad के नाम पे कोई किसी प्रकार का फ्रॉड नहीं कर सकता, करेगा तो उसके लिए 10 साल जेल की सजा के लिए जेल के दरवाजे खुले हैं। और अवैध Dharmantaran को भी हम लोगों ने प्रदेश के अंदर सख्ती के साथ रोका ही नहीं, उसका एक कानून भी बनाया।
फिर आपने कहा था कि जो दलितों वाला विषय है उनके साथ बड़ा अन्याय हो रहा था, भली पार्टी दलित के नाम की हो लेकिन आ, समाजवाद की बात हो, लेकिन दलितों पर अन्याय हो रहा था, वो घटा तो है, लेकिन मैं आपके मुंह से थोड़े आंकड़े समझना चाहूँ।
देखिए, आप देख सकते हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को सही मायने में अगर किसी ने सम्मान दिया आज़ादी के बाद तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने दिया। उनसे जुड़े हुए 5 स्थलों को, महत्वपूर्ण स्थलों को पंचतीर्थ के रूप में विकसित करने का काम प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया। उत्तर प्रदेश के अंदर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर से जुड़े हुए एक सांस्कृतिक केंद्र के निर्माण की कार्रवाई युद्ध स्तर पर चल रही है। उत्तर प्रदेश के अंदर हर कार्यालय में, हर सरकारी कार्यालय में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की तस्वीर आपको हर जगह मिल सकती है। हम लोगों ने प्रदेश के अंदर समाजवादी पार्टी की सरकार के समय एससी एसटी की स्कॉलरशिप रोक दी गई थी। हमने इन सभी छात्रों को 100% छात्रों को स्कॉलरशिप दी, इनके छात्रावास स्ट्रेंथनिंग किए, इनकी व्यवस्थाएं को और किया, मलिन बस्तियों के पुनरुद्धार की एक योजना हम लेकर के आए और हम लोगों ने एक और काम किया। आने के बाद ये सुनिश्चित किया कि हर एक दलित समुदाय से जुड़ा हुआ, अनुसूचित जाति जनजाति से जुड़े हुए परिवारों के लिए राशन कार्ड अनिवार्य हो। जिनके पास ज़मीन के पट्टे नहीं उनको ज़मीन के पट्टे दो, जिनके पास आवास नहीं उनको आवास उपलब्ध कराओ। आप आश्चर्य करेंगे, हम 15 करोड़ गरीबों को वर्तमान में महीने में 2 बार फ्री में राशन दे रहे हैं। 15 करोड़ गरीबों को।
वो तो किसी भी चैनल के आजकल जो आपके विरोधी चैनल है वो भी जो इंटरव्यू लेने जाते हैं लोगों का, तो वो लोग उधर से बोल देते हैं।
10 करोड़ लोगों को आयुष्मान bharat के अंदर पाँच लाख रुपए की सालाना स्वास्थ्य बीमा का कवर दिया है, छः करोड़ राज्य सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा, चार करोड़ राज्य सरकार के द्वारा। तैंतालीस लाख पचास हजार से अधिक गरीबों को एक एक आवास दिया, ग्रामीण या शहरी क्षेत्र में।
हम्म। हम्म।
दो करोड़ इकसठ लाख गरीबों को एक एक शौचालय उपलब्ध करवाया। एक करोड़ तैंतालीस लाख गरीबों को फ्री में रसोई गैस के कनेक्शन उपलब्ध कराए, विद्युत के कनेक्शन दिए और एक करोड़ सड़सठ लाख गरीबों को फ्री में रसोई गैस के उपलब्ध कनेक्शन उपलब्ध कराए। आज हर गरीब और हर दलित, हर वंचित अपने को ये कह सकता है कि साहब मैं भी इस समाज का हिस्सा हूं और ये सरकार हमारी है और मुझे प्रसन्नता है कि हमें उसकी सेवा करने का अवसर प्राप्त हुआ।
मुझे कोई दलित तो ऐसा नहीं मिला जिसने आपसे नाराज़गी जताई, लेकिन जो आपका विपक्ष है वो आपको दलित विरोधी कहता है।
देखिए, विपक्ष का काम है बोलना, वो बोलेंगे, उनको पता ही नहीं मैं जिस परंपरा से आता हूँ
हम्म। वहाँ तो जातिवाद नाम का विषय नहीं,
वहाँ जाति भेद का, जाति का कोई बात ही नहीं है। हमारे यहाँ एक पंगत में आज से नहीं, मेरे दादा गुरुजी, मेरे परंपरा से हमारे यहाँ ये है, भंडारा चलता है वहाँ, दोपहर में भोजन सबको मिलता है, सुबह चाय जलपान सबको मिलता है, दोपहर का भोजन सबको मिलेगा, रात्रि का भोजन सबको मिलेगा। एक पंगत में सब लोग बैठ के भोजन पाते हैं
और इनको चुनाव के समय इवेंट करनी पड़ती है।
और हमारे यहाँ कोई जाति भेद नहीं।
हम्म।
हिंदवा सौदरा सर्वे न हिंदू पतितो भवेत्, यह भाव हम लोगों के मन में है और यह हमारे संस्कार का हिस्सा है। और हम लोगों को तो ये बताया जाता है कि ईश्वर के दरबार में कैसा भेद, एक आत्मा है, कोई भेद नहीं है।
हम्म।
हमने कभी इसको नहीं माना। आपको मालूम है कि हमारे यहाँ का जो मुख्य पुजारी है वो दलित है,
हम्म। मतलब ये तो हाँ मालूम ही नहीं।
किसी को मालूम ही नहीं।
अच्छा, आपको भी कभी बताने की आवश्यकता नहीं पड़ी होगी।
क्यों पड़ेगी, क्यों हम सफाई दें?
हाँ हाँ, क्यों सफाई दे?
हम उस मिशन के हिस्से हैं, हमें सफाई देने की आवश्यकता नहीं।
हम्म। हम्म।
दूसरा, लोग बहुत कुछ बोलते हैं।
हम्म।
आप एक चीज और मैं बताऊं,
हम्म।
उत्तर प्रदेश के अंदर सबसे ज़्यादा ब्राह्मण बालकों को
हम्म।
हम लोग अपने यहाँ रख करके संस्कृत पढ़ाते हैं और अन्य उत्तम शिक्षा उपलब्ध करवाते हैं।
अच्छा, मतलब गोरखपुर पीठ
पाँच सौ बच्चे गोरखपीठ में रहते हैं, उनके लिए।
अच्छा, जिसको ये सब लोग कह रहे हैं कि ब्राह्मण विरोधी हैं।
मैं क्या कह रहा हूँ ना, इनकी आंखें तब खुलेंगी जब एक बार जाके देखें ना।
हाँ, हाँ,
पाँच सौ बच्चे, और आज से नहीं,
हाँ,
पिछले सौ सालों से। आज तो नेपाल से फिर भी कम हो गया है,
हम्म,
तो नेपाल, बिहार और उत्तर प्रदेश या उत्तर भारत का कोई जिला ऐसा नहीं था जहां के बच्चे वहां रह कर के अध्ययन न किए हों
हम्म,
और वहां रह कर के उन्होंने अपने जीवन को न आगे बढ़ाया हो। हजारों ऐसे परिवार हैं जिन परिवारों की आजीविका गोरक्षपीठ से चलती रही है, आज से नहीं चले, दशकों से चल रही है, दशकों से चल रही है।
हम्म,
गोरक्षपीठ अपनी पहली शिक्षण संस्थान का स्थापना कब कर चुका था? उन्नीस सौ बत्तीस में।
अच्छा,
आज पचास हजार बच्चे गोरक्षपीठ से संचालित संस्थाओं में अध्ययन करते हैं। कोई जाति भेद नहीं है, हर जाति का बच्चा वहां पढ़ सकता है। जिसके पास कुछ नहीं है उसके लिए स्कॉलरशिप भी होती है, सब कुछ होता है।
हम्म।
तो जिनको देश दुनिया की जानकारी नहीं, कुछ भी बोल सकता है।
क्या ये कारण है कि इस बार बीएसपी का कोई प्रभाव ज़्यादा नहीं दिख रहा है, क्योंकि दलित वोटर आपके पास ऑलरेडी आ चुका है?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस देश की परंपरागत चली आ रही सड़ी गली राजनीति को एक नया जीवन दिया है। दो हज़ार चौदह में जब उन्होंने राजनीतिक एजेंडे में गांव को, गरीब को, किसान को, नौजवान को, महिलाओं को और समाज के प्रत्येक तबके को दिया, जोड़ा है, उसके कारण राजनीतिक एजेंडा बदल करके रहे।
हम्म,
जो लोग पहले जाति की बात करते थे, आज वे लोग भी गरीबों की बात करने लग गए। अलग विषय है कि जब उनको मौका मिला था उन्होंने कुछ किया नहीं,
हम्म।
लेकिन ये आज आप देख सकते हैं। इसलिए इतनी गरीब कल्याणकारी योजना और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का कार्य प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में चल रहा है। कोई राज्य सरकार थोड़ा भी उसको अपने साथ जोड़ लेना,
हम बाय रोड दिल्ली से आए हैं, ये कल्पना पहले नहीं हो सकती थी।
हाँ,
पाँच घंटे में हम आ गए हैं।
एकदम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है। आप जो है गरीब कल्याणकारी योजनाएं फ्री में रसोई गैस के कनेक्शन मिले। बारह तेरह में क्या स्थिति थी, पच्चीस हजार रुपये लेकर के भी कोई व्यक्ति जाता था उसको रसोई गैस का कनेक्शन नहीं मिलता था।
हम्म।
पच्चीस हजार की आज से दस साल पहले वैल्यू थी, नहीं कनेक्शन मिल पाता था, आज तो फ्री मिल रहा है।
हम्म।
बिजली के लिए अगर सौ मीटर दूरी पर किसी का घर है और बिजली का पोल इतनी दूर है तो उससे कम से कम एक लाख रुपया जमा करवाया जाता था। आज तो पीएम सौभाग्य योजना में फ्री में कनेक्शन उसको उसको फ्री में वहां तक लाइन पहुंचाई जाती है, फ्री में कनेक्शन दिया जाता है।
हम्म।
गरीब के लिए घर बन जाए
बिजली चली गई तो ऑपरेशन थिएटर में मरीज मर गए, ऐसी खबरें आती।
है थी थे ना, आज तो ऐसा नहीं।
हम्म। नहीं।
तो ये चीजें व्यापक परिवर्तन।
हम्म हम्म हम्म।
पहले आवास के नाम पे बीस हजार रुपया मिलता था, आज ग्रामीण क्षेत्र में डेढ़ लाख रुपया मिलता है एक गरीब को, एक लाख बीस हजार, बारह हजार रुपये शौचालय के नाम पे और पंद्रह हजार से ज़्यादा मिलता है उसको मनरेगा मजदूरी के बराबर।
हम्म। हम्म। हम्म।
नक्सल प्रभावित क्षेत्र है तो उसमें एक लाख बीस हज़ार की जगह एक लाख तीस हज़ार रुपये मिलते हैं। शहरी क्षेत्र में मकान बना रहे हैं तो पीएम आवास योजना में ढाई लाख रुपए मिलते हैं।
हम्म।
ये कभी मिला?
हम्म। और वो भी किसी भेदभाव के बगैर,
वो बिना भेदभाव के मिला है। तो प्रधानमंत्री मोदी जी का आभार इस देश को व्यक्त करना चाहिए, अभिनंदन करना चाहिए, कृतज्ञता ज्ञापित करनी चाहिए कि उन्होंने bharat का वैश्विक स्तर पर सम्मान बढ़ाया।
हम्म। हम्म।
bharat की 135 करोड़ जनता को अपना परिवार मान करके और जैसे एक अभिभावक अपने एक एक व्यक्ति की देखभाल करता है, ऐसे 135 करोड़ लोगों के जीवन में व्यापक परिवर्तन लाने का उन्होंने काम किया।
पिछले इंटरव्यू का एक और प्रश्न बचा है कि आपने कहा था आजम खान और ऐसे जो माफिया है उनको जेलों में डालेंगे।
देखिए, वो अपने कृत्यों से जेल में सड़ रहे हैं। आजम हों, मुख्तार हों, अतीक हों, और भी अन्य माफिया हैं, जितने पेशेवर माफिया अपराधी हैं, ये सब।
हाँ, उन सबके संरक्षक वो थे, इसलिए मैंने उनके नाम से, मैंने देखिए मैंने एक शब्द भी चेंज नहीं किया। मैं कोई इंटरव्यू मोबाइल हाथ में लेके नहीं करता। ये दर्शकों को हम आपका पुराना भी उत्तर दिखाएंगे और अभी का दिखाएंगे, इसलिए इसको देखकर बोल रहा हूँ।
देखिए, हम लोग लोगों में से हैं
हाँ,
कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर
प्राण जाए पर वचन न जाए। बिल्कुल बिल्कुल
हमने जो कहा है हम उसको करेंगे।
बिल्कुल। अभी इस इंटरव्यू के बाद हम आगे क्या इस विषय पर आते हैं कि अब आपकी सरकार बनने जा रही है, आंकड़े भी वही बताते हैं, भले चुनाव आयोग अभी एग्जिट पोल नहीं देने दे रहा हो, लेकिन अब आगे क्या, आपने क्या किया, जो किया वो तो बता दिया, अब आगे आपके पास क्या योजना है?
Bhartiya janta Party ने अपना लोक कल्याण संकल्प पत्र जारी कर दिया है। हमारे लोक कल्याण संकल्प पत्र केवल चुनावी घोषणा पत्र नहीं है, उसकी एक एक पंक्ति हमारे लिए एक संकल्प होता है। जैसे हमारे यहाँ किसी अनुष्ठान के पहले एक संकल्प लिया जाता है ना, तो वही हमारा एक संकल्प है।
हाँ, ईश्वर को साक्षी मानकर,
सार्वजनिक सार्वजनिक जीवन का संकल्प है।
हम्म
उस संकल्प के एक एक वाक्य को, एक एक अक्षर को मंत्र के रूप में अंगीकार करते हुए उसको लागू करना, उत्तर प्रदेश को देश की नंबर एक अर्थव्यवस्था के रूप में स्थापित करना।
हम्म
और मुझे लगता है जो चीज़ें चली हैं इसको और भी तेज गति से आगे बढ़ाने की कार्रवाई को बढ़ा।
बिल्कुल। अभी चुनाव चार चरण हो चुके हैं, बचे हुए चरणों को देखते हुए हर बार ऐसा एजेंडा तो बदलता रहता है, सामान्यतः प्रश्नोत्तर भी बदलते हैं, तो जो पाँच साल है अगले आने वाले चरणों के लोगों के लिए उसमें आपने क्या सोचा है?
देखिए,
क्योंकि आपके भाषण भी उसी आधार पर बदलते हैं।
देखिए एक चीज़ हमें देखनी होगी, चार चरणों के चुनाव संपन्न हुए हैं, रुझान जो है वो लगता है कि लगभग पौने दो सौ के आसपास सीटें Bhartiya janta Party इसमें प्राप्त करेगी।
अखिलेश तो कह रहे हमारी डबल सेंचुरी हो गई है।
देखिए, अखिलेश जी देश और दुनिया की जानकारी रखते नहीं हैं, बड़े बाप के पुत्र हैं। बारह बजे सो के उठेंगे, तैयार होंगे, फिर उनके चाचा श्री आएंगे, उनको बताएंगे, फिर रटाएंगे, फिर उनमें से उनसे कभी-कभी भूल हो जाती है। जैसे पिछले दिनों जब दो चरणों के चुनाव हुए थे 113 सीटों पर, तो एक सज्जन ने उनको ये बताया कि साहब जो है 113 सीट में से समाजवादी पार्टी 10 सीट पा रही है।
हम्म
तो उसी पे उन्होंने कहा भाई 10 में एक जीरो और बढ़ा दो। तो उस बेचारे ने कहा भाई जीरो आगे बढ़ाऊं या पीछे बढ़ाऊं, ठीक है। तो ये वही वाले लोग हैं, देश दुनिया की जानकारी नहीं। अच्छा है, 10 तारीख तक अपने उसमें रहे। वैसे मुझे जो जानकारी मिली सोशल मीडिया के माध्यम से कि वह 10-11 तारीख को उन्होंने इंग्लैंड का टिकट अपना बुक करा लिया।
हाँ,
तो ये इनकी तैयारी है, ये सच्चाई इनकी सामने आनी चाहिए। अभी से भागने की फिराक में।
आपने उनके चाचा श्री का नाम लिया, एक चाचा श्री तो लगता है कि आधे आधे से ज़्यादा आप ही की तरफ है, भले गाड़ी में उनके बैठे हो।
देखिए, चाचा श्री उनके आहत हैं, बेचारे पीड़ित हैं। उन्होंने तो उनको पाला पोसा, उन्होंने उसको आगे बढ़ाया। आज उस बेचारे की दुर्गति देख रहे हैं। हमारी विधानसभा के बहुत वरिष्ठ सदस्य हैं और मुझे आज उनकी दशा देख के दया आती है, तरस आती है। जो बेचारा जो, जो बेचारा प्रदेश का नेता था, क्या दुर्गति है। मंच पे कुर्सी नहीं मिलती है, सोफा के तक तो थत्ते हुए बैठना पड़ता है उनको। तो ये तो उन्होंने दुर्गति कर दी है उनकी। लेकिन Bharatiya janta Party fifth phase आते आते पूर्ण बहुमत प्राप्त कर लेगी। सिक्स्थ और सेवंथ में Bhartiya janta Party फिर एक बार 300 पार के लक्ष्य को प्राप्त कर लेगी।
मतलब आप पिछला जो आंकड़ा है उससे बढ़ते हुए देख रहे हैं। बहुत से लोग कह रहे हैं कि नहीं पिछले से कुछ घटेंगे क्योंकि आपने विधायक वही रखे हैं ज़्यादातर।
देखिए, मैं इस बात को कह सकता हूँ, मैंने शुरू दिन कहा था, लोगों ने पूछा था कि क्या आपका रहेगा, मैंने कहा भी देखो 80% से अधिक सीटें Bhartiya janta Party पाएगी, 20 में बंटवारा होगा।
हम्म।
हम आज भी उस पर अडिग हैं,
उसी पे है। अब इस पूरे सिचुएशन में जो युवक है उस युवक को कंफ्यूज करने का कोशिश किया जा रहा है। वो कह रहे हैं कि वैसे तो आयु में मुझे लगता है आप में और अखिलेश में और राहुल गांधी में कोई खास फर्क नहीं होगा, लेकिन वो कह रहे हैं कि हम युवा हमारे साथ हैं।
देखिए, यूपी का युवा इस बात को जानता है कि यूपी के युवाओं के साथ कैसे इन लोगों ने खिलवाड़ किया था, किस प्रकार की अराजकता इन्होंने पैदा की।
हम्म।
नौकरी के नाम पर उस बेचारे के साथ उनका शोषण हुआ, पारदर्शी भर्ती की प्रक्रिया नहीं थी और बंदरबांट होता था, पैसा लेके नौकरी दी जाती थी।
हम्म।
यूपी का युवा प्लान कर रहा था। आज पारदर्शी भर्ती की प्रक्रिया है, प्राथमिकता के आधार पर अच्छी शिक्षा, अच्छे पारदर्शी कंपटीशन की व्यवस्था और यूपी के युवाओं के लिए कोरोना कालखंड में भी ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन एग्जामिनेशन और ऑनलाइन कंपटीशन की प्रिपरेशन के लिए 1 करोड़ यूथ को हम वर्तमान में टैबलेट और स्मार्टफोन उपलब्ध करा रहे हैं।
हम्म।
हमने अगले 5 साल के लिए तय किया है हर परिवार के एक सदस्य को नौकरी, रोजगार अथवा स्वतः रोजगार के साथ जोड़ेंगे। मैं आज इस बात को कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश में यूथ को जो सुविधा हम दे रहे हैं, सपा को थोड़ा परेशानी है, उसने चुनाव आयोग को कंप्लेंट भी किया है। हमने तय किया है 10 मार्च के बाद 2 करोड़ यूथ को टैबलेट, स्मार्टफोन भी उपलब्ध कराएंगे, मेधावी बेटियों को स्कूटी उपलब्ध करवाएंगे और ये भी तय किया है कि डिजिटल एक्सेस का जो खर्चा आएगा ये भी सरकार तो यूथ को प्रोत्साहित करने और हर परिवार के एक यूथ को नौकरी, रोजगार अथवा स्वतः रोजगार के साथ जोड़ने का काम।
सरकार करेगी। आपने कोरोना की बात की, आपने कोरोना काल में बहुत अच्छा काम किया, यहाँ तक कि विदेश के लोगों ने भी उसको अप्रिशिएट किया। एक छोटे से वायरस को आपने बड़े गंभीरता से लिया, लेकिन एक सात फुट ऊंचा, तीन फीट चौड़ा हैदराबाद से एक वायरस आता है और यहाँ पर सुअरों को इन्फेक्टेड करता है, उससे कैसे आपके राज्य को बचाएंगे?
देखिए, यूपी का कोविड प्रबंधन हो या इससे पहले हम इंसेफ्लाइटिस को भी नियंत्रित कर चुके हैं, तो जितने भी प्रकार के वायरस आएंगे उनको नियंत्रित करने का अब हमारे पास बहुत अच्छा प्रबंधन है।
अभी मास्टरी है। एक इसी कारण आपके राज्य में मजहबी युद्ध का माहौल बना हुआ है। हमने एक शो सीरीज चलाई जिसमें देश के विभिन्न राज्यों से लोग चुनाव में वोट डालने के लिए आ रहे हैं, यहाँ तक कि विदेश से भी आ रहे हैं। मतलब आपके समर्थन में केवल विभिन्न देशों में, दर्जनों देशों में रैलियां नहीं हो रही है, लोग लाखों रुपए का टिकट निकालकर आपके विरोध में वोट डालने के लिए भी आ रहे हैं, और नहीं आएंगे तो फिर अपने गांव में आने नहीं देंगे, ऐसा बहिष्कार की धमकी भी दी जा रही है।
देखिए, जो भी विकास का पक्षधर है, सुरक्षा का पक्षधर है, बेहतर भविष्य का पक्षधर है, वह Bharatiya janta Party को वोट देगा। जो दंगा का समर्थक है, माफियाओं का समर्थक है, अराजकता का समर्थक है, वो बीजेपी के विरोध में वोट डाल, डाल, डालने के लिए आ भी रहा है, आएगा भी। इसकी परवाह नहीं, जनता जनार्दन इस पूरी चुनाव को अपने हाथों में ले चुकी है और Bharatiya janta Party अस्सी फीसदी से अधिक सीटें जीत करके प्रचंड बहुमत के साथ।
सारे प्रचारक आ गए आपके, लेकिन एक स्टार प्रचारक दिख नहीं रहे हैं। शायद आप भी कंफ्यूज हो गए, आपके सबसे बड़े स्टार प्रचारक राहुल बाबा ही नहीं दिख रहे।
देखिए, वह Congress के स्टार प्रचारक हैं।
नहीं, क्योंकि वो जहां भी जाते हैं बीजेपी का फायदा होता है।
हाँ, तो हम भी चाहते हैं कि वो आए जाएंगे, तो Congress वैसे भी नहीं है यहाँ पे, लेकिन एक राजनीतिक दल के नाते उनको प्रचार करने का पूरा अधिकार है।
<laughs> अच्छा, कार्यक्रम के आखिर में, क्योंकि ये भी एक ऐतिहासिक इंटरव्यू है, इसी इसी को लेकर हम अगले पाँच साल बाद या जो भी आपके स्थिति रहेगी उसके आधार पर करेंगे, तो क्या संदेश आप देना चाहेंगे?
आएंगे, अच्छा रहेगा। देखिए, एक बेहतर भविष्य के लिए उत्तर प्रदेश का बेहतर होना आवश्यक है। bharat को दुनिया की एक आर्थिक महाशक्ति बनाने के लिए उत्तर प्रदेश का मजबूत होना आवश्यक है और इसके लिए उत्तर प्रदेश को देश का नंबर एक की अर्थव्यवस्था बनाने के दिशा में प्रयास किए जाने की आवश्यकता है और Bharatiya janta Party ही इस लक्ष्य को प्राप्त कर सकती है, अन्यों से उम्मीद नहीं की जा सकती।
आप अयोध्या जा रहे हैं इस इंटरव्यू के बाद, और मैंने अभी इंटरव्यू वापस देखा आपका आते समय, आपने इस इंटरव्यू में कहा था, मैंने कहा था कि क्या अगले चुनाव में जब आज आएंगे तो मंदिर बन चुका होगा क्या? तो आपका शब्द था कि मंदिर बनने की प्रक्रिया में होगा। तो इतना कॉन्फिडेंस कैसे था?
देखिए, हम लोग जो कहते हैं उतना ही कहते हैं जितना हम कर सकते हैं, और जितना करते हैं उतना ही बोलते हैं। अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का मंदिर निर्माण का कार्य प्रारंभ होना, प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से इस कार्य का शुभारंभ होना, यह हम लोगों के जीवन का एक बहुत ही सुनहरा क्षण था। और मुझे लगता है कि 500 वर्षों के बाद हमारी पीढ़ी इसके लिए अपने को गौरवान्वित महसूस करती है कि हमारी पीढ़ी सचमुच सौभाग्यशाली थी कि हमें यह अवसर प्राप्त हुआ।
तो काशी, मथुरा और बाकी बचे हुए भी हो जाएंगे।
काशी में काशी विश्वनाथ धाम आ चुका है। मथुरा वृंदावन में ब्रज तीर्थ विकास परिषद के माध्यम से समग्र विकास की कार्य योजना को मजबूती के साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। सब धाम एक बार चमकेंगे फिर से।
बिल्कुल। तो आपने समय निकाला और इंटरव्यू क्या एक तरीके से वचन ही दिया। अपने कोरोना काल में एक छोटे से वायरस को आपने बड़े गंभीरता से लिया, लेकिन एक सात फुट ऊंचा, तीन फुट चौड़ा हैदराबाद से एक वायरस आता है और यहाँ पर सुअरों को इन्फेक्टेड करता है, उससे कैसे आपके राज्य को बचाएं?
तो जितने भी प्रकार के वायरस आए।